वॉलिवूड और राजनीती के बीच हमेशा से ही गहरे संबंद रहे हैं लेकिन अब ये संबंद और भी मजबूत होते जा रहे हैं इसका एक उधारन है सुराभासकर और समाजवादी पार्टी के नेता फहाद एहमत की जिन्नोंने हाली में पूरे रीती रिवास से शादी की अब एक बार फिर वॉलिवूड गल्यारों में एक और जोडी की चर्चाएं होने लगी है हम बात कर रहे हैं वॉलिवूड एक्टर्स परिनिती चोपरा और आम आदमी पार्टी के चर्चित नेता रागव चठा की आपको बता दे कि आम आदमी पार्टी के सनेता के साल स्पोट हुई परिनिती दरसल बीदी शाम, वॉलिवूड एक्टर्स परिनिती चोपरा और आम आदमी पार्टी के फेमस नेता और पंजाब से राज्य सबाज सांसंद रागफ चढधा को साथ में स्पॉट किया गया जिनकी तस्वीर है सोशल मीडिया पर अपतेजी से वाइरल हो रही है अब इन तस्वीरों को देखने के बाद फैन्स डेटिंग के कयास लगा रहे है वही सोशल मीडिया पर वाइरल हुई तस्वीर परिनिती चोपरा और रागफ चढधा के लुक की बात करें तो एक्टर्स में फुल ब्लाक लुक केरी किया हुआ है वही रागफ चढधा ने वाइड चढ़ केरी की हुई है जिसमें वे काफी हैंसम लग रहे है दोनों के इस कैजूल लुक में एक साथ काफी अच्छे लग रहे है हलाकि इन डिनर डेट के बाद दोनों का आर्मी बैट कर वहां से रवाना हो जाते है विससे आपको बता दे कि इससे पहले दोनों को एक रेस्टरॉंट के बाहर भी देखा गया था जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वारल हुआ था दोनों की लगातार मुलाकाते डेटिंग अफवा को हवा दे रही है हलाकि अब यह सिर्फ रिपोर्ट से किसी भी तरह से इस खबर पर कोई भी रियक्शन सामने नहीं आया है वहीं कई लोगों के मन में सवाल होगा कि दोनों की दोस्ती कैसे हुई लेकिन इससे पहले बता दे कि परिनीती चोपड़ा फिलाल सिंगल है फिलाल वे किसी को भी डेट नहीं कर रही है वहीं राजनेता, रागफ चड़ा, 34 साल की उम्र है, वो भी सिंगल है उन्होंने विविदक शादी नहीं की है आपको जानकर हैरानी होगी कि दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हैं परिनीती चोपड़ा और रागफ चड़ा को जैनवरी में भारत यूके और सेंडिंग अचीवर ओनर्स के समान के साथ एक साथ नवाजा गया था इसी के बाद से दोनों की दोस्ती और गहरी होती गई वह इसी के साथ बात करते हैं परिनीती चोपड़ा का वर्क फ्रंट तो आपको बता दे कि उन्हें आकरी बार फिल्म उचाई में एक एहम किरदार में देखा गया था वह इफिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जबर जस्त कमाई की थी इस फिल्म में परिनीती के अलावा मिताब बच्चन और अनुपम खेर लीड रोल में नज़र आये थे